नमस्कार साथियों, आप सभी लोगों का स्वागत है। आप लोगों के लिए मॉडल पेपर जो है सेवन लेके आ गया हूँ। इससे पहले मैं छः मॉडल पेपर आप लोगों को कंप्लीट करवा चुका हूँ। साथ ही मैं एक साइंस का मॉडल पेपर भी आपको करवा चुका हूँ और एक और साइंस का मॉडल पेपर है जो आज करवा दूंगा मैं, ठीक है। तो आप लोग जो है छः मॉडल पेपर जो पहले वाले नहीं देखे तो उन्हें ज़रूर देखना। और आप लोगों को बता दूं एक बात, मैंने प्लेलिस्ट बना दी है, आप प्लेलिस्ट को जाके चेक कर सकते हैं। डिस्क्रिप्शन में भी लिंक है प्लेलिस्ट का और फर्स्ट कमेंट बॉक्स में भी प्लेलिस्ट का लिंक दिया गया है, तो आप जाके उनको सीधा जो है वहाँ से पढ़ सकते हैं। एक एक वीडियो आपको पढ़ना ज़रूरी है, एक एक वीडियो आपके लिए जो है अच्छी साबित होगी। और टोटल बात करूँ, केवल टोटल 26 या 27 वीडियो होगी हमारे प्लेलिस्ट में, वो 26 या 27 वीडियो है, तो इनको एक भी वीडियो को छोड़ना नहीं है आपको। 26 या 27 वीडियो में आपके 80% क्वेश्चन आपको राजस्थान जीके के देखने को मिलेंगे। ये वीडियो आपके लिए रामबाण साबित होगी और आप इस वीडियो को शेयर ज़रूर कीजिए। लाइक और सब्सक्राइब का करने का कोई ज़रूरत नहीं है, आप बस इसे शेयर कर दीजिए अपने साथी भाइयों तक, बहनों तक, दोस्तों तक। चलिए आप शुरू करते हैं, ज़्यादा समय वेस्ट नहीं कर करके। अचलेश्वर मंदिर के लेख में चौहान को बताया गया है, तो अचलेश्वर जो मंदिर का लेख है उसमें चौहानों को क्या बताया गया है? तो चौहानों को चंद्रवंशीय बताया गया है। चौहानों को क्या बताया गया है? चंद्रवंशीय। और वंशावली और ख्यातों ने चौहानों को क्या बताया है? तो आप बताइए, सुनिए, जो वंशावलियां हैं, ख्यातों है, उन्हें चौहानों को क्या बताया है? अग्निवंशीय। जबकि गोरा गौरी शंकर हीराचंद ओझा के विचार से चौहानों को सूर्यवंशी बताया गया है। अचलेश्वर मंदिर के जो लेख के चौहानों को चंद्रवंशी मानता है। साथ में जो दशरथ शर्मा जी है वो चौहानों की उत्पत्ति ब्राह्मण वंश से मानते हैं। तो ये अलग अलग मत है, सभी के अलग अलग है। जेम्स टोड के अलग है, कोई विदेशी जो है उन लेखकों के अलग अलग मत है सबके, कि चौहानों की उत्पत्ति कहाँ से हुई है, इनकी उत्पत्तियों को लेकर के। पन्नादाई ने अपने पुत्र चंदन का बलिदान देकर उदय सिंह के प्राणों की रक्षा की। ये घटना किस वर्ष की है? तो दोस्तों मैंने कल भी आपको क्वेश्चन पूछा था कि उदय सिंह की रक्षा करने के लिए किसने जो है अपने पुत्र का बलिदान दिया था, तो किसने, तो वहाँ आया था आंसर होना था पन्नादाई। कल ही पूछा था मैंने, ठीक है ना, एमसीक्यू वाले वीडियो में, ठीक है ना। तो आप बताओ किस वर्ष, तो आपको किस वर्ष की घटना है, कब की घटना है? तो घटना है कब की है? तो ये सभी को पता है कि 1535 ईस्वी की घटना है। किसकी है? मेवाड़ के सामंत बनवीर ने 1535 ईस्वी में महाराणा विक्रमादित्य की हत्या कर युवराज उदय सिंह की हत्या का प्रयास किया। पन्ना ने अपने पुत्र जो चंदन था उदय सिंह की जगह लेटा दिया। परिणाम स्वरूप वह बनवीर की तलवार का शिकार हो गया और उदय सिंह बच गया। तो ये है 1535 ईस्वी की घटना।
अगला क्वेश्चन है, भारमल ने अपनी पुत्री हरका बाई का विवाह अकबर के साथ कब किया? तो भारमल ने अपनी पुत्री हरका बाई का जो विवाह है वह अकबर के साथ कब किया? तो अकबर के साथ विवाह कब किया? पंद्रह सौ बासठ ईस्वी में अपनी पुत्री हरका बाई यानी कि मरियम उज्जमानी का विवाह अकबर के साथ किया। जहांगीर हरका बाई का क्या था? पुत्र था। तो जहांगीर जो था वह हरका बाई का क्या था? पुत्र है। ये आपको याद रखना है कि जो जहांगीर है वो किसका पुत्र है? हरका बाई का। हरका हरका बाई किसकी पुत्री है? भारमल की। अगला क्वेश्चन है आप लोगों के लिए, मारवाड़ के किस शासक ने मंडोर को अपनी राजधानी बनाया? तो आपको बताना है कि मारवाड़ के किस शासक ने मंडोर को अपनी राजधानी बनाया। तो मंडोर को राजधानी किसने बनाया था? राव चुंडा के द्वारा। किसके द्वारा बनाया गया था राजधानी? राठौर राजवंश की राजधानी मंडोर को बनाया गया था राव चुंडा के द्वारा, मारवाड़ के शासक राव चुंडा के द्वारा। अगला क्वेश्चन है आप लोगों के लिए, अलाउद्दीन खिलजी के रणथंभौर आक्रमण के दौरान वहां हुए साके में निम्नलिखित में से किसने जौहर का नेतृत्व किया? तो जौहर किसने किया था आपको बताना है रणथंभौर के दुर्ग में। जौहर किसके द्वारा किया गया था रणथंभौर के दुर्ग में? तो रणथंभौर के दुर्ग में जो जौहर किया था वह रानी रंग देवी ने किया था। किसने? रणदेवी ने, रंग देवी ने किया था। हमीर के सेनानायक रणमल एवं रतिपाल के विश्वासघात के कारण किले पर अलाउद्दीन खिलजी का क्या हुआ? अधिकार हो गया और हमीर लड़ता हुआ मारा गया। किले में हमीर की जो पत्नी थी रंग देवी के नेतृत्व में महिलाओं ने जोर किया और इनकी जो बेटी थी उन्होंने जल जोर किया। अब तक का मात्र एक जो है जल जोर है वो रणथंभौर के किले में हुआ था, आपको याद रखना है। अगला क्वेश्चन है आप लोगों के लिए, करमचंद, करमचंद वंशो कीर्त, कीर्तन काव्यम, करमचंद वंशो कीर्तन काव्यम नामक जो ग्रंथ है किस शासक के दानशीलता की तुलना कर्ण से की गई है? तो किसकी तुलना कर्ण सिंह से की गई है? इसका जवाब होगा राव लूणकर्ण। क्या हो जाएगा? राव लूणकर्ण की जो है दानशीलता के कारण तुलना कर्ण से की गई है। अगला क्वेश्चन होगा आप सभी प्यारे दोस्तों के लिए। अगला क्वेश्चन क्या है, ध्यान से देखिएगा। निम्नलिखित में से चौहान शासक, निम्नलिखित में से चौहान शासक अजय राज के संबंध में सत्य कथन है। सत्य एकदम सटीक कथन है, वह कौन सा है? इन्होंने अजय प्रिय, इन्होंने अजय प्रिय द्रम नामक चांदी और तांबे के सिक्के चलाए। क्या चलाए इन्होंने? चांदी और तांबे के सिक्के चलाए। आप लोगों को ये याद रखना है, ठीक है ना। क्या याद रखोगे कि चांदी और तांबे के जो सिक्के चलाए, जो अजय प्रिय दम्भ कहलाए। क्या कहलाए? अजय प्रिय दम्भ कहलाए, जो चांदी और तांबे के सिक्के जो चलाए थे इन्होंने। और जो 1133 लिखा हुआ है यहाँ पर कि अजमेर नगर का बसाया गया, तो 1133 तो है नहीं, 1113 है। कितने? 1113 है। साथ ही में कुछ मुद्राओं पर इनकी रानी सोमल देवी के नाम भी अंकित है। तो किसके नाम है? कनकावती का नाम नहीं है, रानी सोमलवती का नाम है। किसका? रामनी सोमलवती का नाम है, ना कि कनकावती का। वह वैष्णव धर्म का मतावलंबी था, ये तो गलत है, ठीक है। ये किसके थे दोस्तों? शैव धर्म के, वैष्णव धर्म के नहीं थे, शैव धर्म के मतावलंबी थे। तो ये चीज़ें आपको याद रखनी है कि क्या-क्या इसमें गलती है, वो भी आपको याद होगी तो आपको ज़्यादा क्वेश्चन याद हो जाएंगे और परीक्षा में आपकी में आएंगे तो आप इजीली कर पाएंगे। अगला क्वेश्चन है, मेवाड़ के गुहिल वंश की रावल शाखा का अंतिम शासक था। बताना है मेवाड़ के गुहिल वंश की रावल शाखा का अंतिम शासक कौन रहा? तो वो थे, कौन थे? मेवाड़ के जो है महाराणा थे, कौन थे? रतन सिंह। तो गुहिल वंश के रावल शाखा के अंतिम शासक रतन सिंह थे। कौन? रतन सिंह थे। तो आपको याद रखना है कि कौन थे? रतन सिंह। तो चलिए अगले क्वेश्चन पे चलते हैं। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किस सभ्यता स्थल से एक रोमन एम्फोरा व एक यूनानी सुराही मिली? बताइए, निम्नलिखित में से किस सभ्यता स्थल से एक रोमन एम्फोरा व एक यूनानी सुराही मिली? तो किस सभ्यता स्थल से मिली? तो ये मिली थी कहाँ से? भीनमाल सभ्यता स्थल से। भीनमाल कहाँ पर है दोस्तों? जालोर में है। कहाँ पर है? जालोर में। सभ्यता से एक रोमन एम्फोरा यानी कि सुरा पात्र वह एक यूनानी सुराही मिली थी। तो ये आपको याद रखना है। इससे विदेश व्यापार केंद्र होने की पुष्टि करता है। ये क्या पुष्टि करता है कि यहाँ पर विदेश का जो है आयात निर्यात भी हुआ करता था। इसका मतलब ये समझ में आ रहा है कि यहाँ पर व्यापार चलता था विदेशों का। अगला क्वेश्चन है, मराठों ने प्रथम बार राजस्थान की किस रियासत में धन वसूला था? तो दोस्तों थोड़ा गला भी जाम हो गया आप लोगों को पढ़ाते पढ़ाते आप जो है, पर मैंने सोच लिया है चाहे गला चाहे कुछ भी जाम हो जाए, अब तो मैं आपको पढ़ा के रहूँगा, पूरा आपको कंप्लीट करवा के रहूँगा। जो मैंने आप लोगों से वादा किया था मैं वादे को पूरा करूँगा। बस आप लोगों की कंडीशन है, आप लोग अच्छे से पढ़ाई करो। जो मैंने अब तक वीडियो डाली है एक भी नहीं छूटनी चाहिए। मराठों ने प्रथम बार राजस्थान की किस रियासत में धन वसूला था? तो दसवें का सही जवाब होगा मेवाड़। क्या होगा? मराठों ने मई सत्रह सौ ग्यारह, सत्रह सौ ग्यारह ईस्वी में प्रथम बार राजपुताना में मेवाड़ महाराणा संग्राम सिंह से क्या किया था? धन वसूला था। किसने? मराठाओं ने। कब? 1711 में। किससे? संग्राम सिंह से। तो ये आप याद रखना।
अगला क्वेश्चन है आपके लिए, बोल्शेविक समझौते के उपनाम से विख्यात बेगू किसान समझौता किन किन के बीच हुआ? बोल्शेविक समझौते के उपनाम से विख्यात बेंगू किसान समझौता किन किन के बीच हुआ? तो किन किन के बीच में हुआ? तो ये हुआ था ठाकुर अनूप सिंह तथा राजस्थान सेवा संघ के बीच में। ठाकुर अनूप सिंह तथा राजस्थान सेवा संघ के बीच ये समझौता हुआ। तो ये आपको याद रखना है, इसे कहते हैं बोल्शेविक समझौता की संज्ञा दी गई उस समय। अगला क्वेश्चन है, सीकर के राव राजा, सीकर के राव राजा ने किस नाम से बीघा भूमि पर दो आना भूमि कर में वर्दी कर दी? तो किस नाम से वर्दी कर दी थी? तो ये की थी इजाफा के नाम से। किसके नाम से? इस सीकर राव राजा कल्याण सिंह। कौन थे राव राजा दोस्तों उस समय? कल्याण सिंह ने इजाफा नाम से बीघा भूमि पर दो आना, दो आना भूमि कर में वर्दी कर दी। अगला क्वेश्चन है आपको होगा, मारवाड़ लोक परिषद के कार्यकर्ताओं द्वारा किस स्थान पर उत्तरदायी शासन दिवस मनाने का निर्णय लिया गया? तो मारवाड़ लोक परिषद के कार्यकर्ताओं के द्वारा किस स्थान पर उत्तरदायी शासन दिवस मनाने का जो है निर्णय लिया गया? तो इसका जवाब हो जाएगा चंडावल गांव में। कब? चंडावल गांव में। और दोस्तों मारवाड़ लोक परिषद की स्थापना कब हुई? 28 मार्च 1942 को मारवाड़ लोक परिषद कार्यकर्ताओं का चंडावल गांव में। दोस्तों जो ये मारवाड़ लोक परिषद की, इसकी तो पहले ही हो गई थी, कब हुई थी आप लोग बताइए। मैंने जो अभी बताया वो नहीं है, वो तो क्या है जो इन्होंने निर्णय लिया था चंडावल गांव में क्या उत्तरदायी शासन दिवस मनाने की, वो तिथि है 28 मार्च 1942, 28 मार्च 1942। ये तो दोस्तों जो है चंडावल गांव में उत्तरदायी शासन दिवस मनाने की जो निर्णय लिया था वो तिथि है। आपको बताना है कि मारवाड़ लोक परिषद की स्थापना कब हुई। तो इसकी स्थापना कब हुई दोस्तों? 1938 में। कब हुई? 1938 में इसकी स्थापना हुई थी। आप लोगों को ये याद रखना है कब हुई, 1938 में, ठीक है ना। 16 मई 1938 में हुई थी। आप लोग ये चीज़ हमेशा याद रखोगे, ठीक है। चलो, और ये जो उत्तरदायी शासन दिवस मनाने की जो निर्णय लिया गया था किस गांव में? चंडावल गांव में मनाने का। नेक्स्ट क्वेश्चन है, संयुक्त राजस्थान का निर्माण कब हुआ? संयुक्त राजस्थान का निर्माण कब हुआ? संयुक्त राजस्थान का निर्माण 18 अप्रैल 1948 को हुआ, ठीक है। 18 मई 1948 को, ठीक है ना, सॉरी सॉरी 18 अप्रैल 1948 को हुआ। तो आप ये लोग ये याद रखिएगा सभी विद्यार्थी, संयुक्त राजस्थान का एकीकरण।
ठीक है, अपना राइट आंसर हो गया। अगला क्वेश्चन है, कटराथल में किशोरी देवी की अध्यक्षता में विशाल महिला सम्मेलन कब आयोजित किया गया? तो बताना है आपको, कटराथल में किशोरी देवी की अध्यक्षता में विशाल महिला सम्मेलन कब आयोजित किया गया? तो विशाल महिला सम्मेलन कब आयोजित किया गया? तो 1934 में जो है आयोजित किया गया। किसके, कब किया गया? 1934 में आ, जो है किया गया आयोजित महिला विशाल सम्मेलन। नेक्स्ट क्वेश्चन होगा आपको लोगों के लिए, निम्नांकित में से कौन से लोक देवता पंच पीरों के में भी माने जाते हैं? तो कौन से लोक देवता है जो पंच पीरों के नाम से जिनमें जाना जाता है? तो आप लोगों का जवाब होगा, और पांचों पीरों के नाम भी मैं आपको बताने वाला हूँ, तो आप लोग बताइए इसका जवाब। तो क्या हो जाएगा? महाजी मांगलिया। तो जो है पंच पीरों में जो है एक कौन से हैं? महाजी मांगलिया। मैं आप आपको एक एक जो है मारवाड़ के पंचपीर बताने वाला हूँ, ध्यान से सुनना, ध्यान से सुनना सब। चलो पहले नंबर में याद रखना गोगा जी है पंचपीरों में, गोगा जी, रामदेव जी, पापू जी, हड़बू जी, मेहा जी मांगलिया। फिर से नाम सुनना, गोगा जी, रामदेव जी, पापू जी, हड़बू जी, मेहा जी मांगलिया। तो आप लोग याद रखिएगा दोस्तों, मेहा जी के घोड़े का नाम किरण काबरा था। इसका प्रमुख जो पूजा स्थल है वो कहाँ पर है दोस्तों मेहा जी का? तो ये बापिणी गांव में, ओसिया जोधपुर में। बापिणी गांव ओसिया जोधपुर में है। अगला क्वेश्चन है आप लोगों के लिए, निम्नलिखित में से बावड़ियों और उनके निर्माणों के संबंध में असुमेलित युग में, बावड़ियाँ और उनके असुमेलित युग में आपको बताना है निर्माण निर्माण निर्माताओं के नाम। तो सभी जवाब देंगे इसका। त्रिमुखी बावड़ी किसके द्वारा बनवाई गई? रानी रामरस दे के द्वारा। नौलखा बावड़ी रानी प्रिमल देवी, रानी जी की बावड़ी रानी नाथावती। तो आप लोग बताइए यहाँ पर इसका आंसर, ठीक है, बताओगे? रानी जी की बावड़ी के बाद गोसुंडी नामक गांव, तो आप बताइए मेवाड़ महाराणा रायमल की पत्नी जो श्रृंगार देवी थी, श्रृंगार देवी ने गोसुंडी नामक गांव में क्या बनवाया था? एक बावड़ी बनवाई थी। किसने? याद रखिएगा श्रृंगार देवी। तो यहाँ पर श्रृंगार देवी तो है नहीं, रानी जसवंत देवी है, तो ये गलत है, ठीक है ना। अगला क्वेश्चन है, दाऊ दाऊदी बोहरा संप्रदाय का प्रमुख धार्मिक स्थल, दाऊदी बोहरा संप्रदाय का प्रमुख धार्मिक स्थल बताइए। दाऊदी बोहरा संप्रदाय का प्रमुख धार्मिक स्थल कौन सा है? तो अठारहवें का सही जवाब होगा गलियाकोट। क्या होगा? दाऊदी बोहरा संप्रदाय का प्रमुख धार्मिक स्थल है गलियाकोट। क्या है? गलियाकोट डूंगरपुर, ठीक है। ये क्या है? दाऊदी बोहरा संप्रदाय का प्रमुख केंद्र है दाऊदी बोहरा संप्रदाय के। और इसके आराध्य देव कौन है? आराध संप्रदाय के आराध्य पीर है फखरुद्दीन की दरगाह। क्या है यहाँ पर आराध्य पीर कौन से हैं दोस्तों? डूंगरपुर गलियाकोट में फखरुद्दीन दरगाह। तो जो ये दरगाह है दाऊदी बोहरा संप्रदाय का प्रमुख धार्मिक स्थल भी है, आप लोगों को याद रखना है। अगला क्वेश्चन है आप लोगों के लिए, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है सारे क्वेश्चन आप लोगों के लिए। निम्नांकित में से कौन सा सुमेलित नहीं है, कौन सा जो है सुमेलित नहीं है ये आपको बताना है। तो जीर्ण माता तो आप सभी लोगों को पता है कि जीर्ण माता रेवासा सीकर में, कहाँ पर है? रेवासा सीकर में जीर्ण माता का मंदिर, ना कि जालोर में। तो ये अपना आंसर तो ये हो जाएगा, सुमेलित ढूंढना था। काली मा, कालिका माता का मंदिर है चित्तौड़ में, जीर्ण माता रेवासा सीकर में, केला देवी करौली में, जमवाई माता जयपुर में है। अगला क्वेश्चन, माच या मंच ख्याल के जन्मदाता किसे माना जाता है? माच या मंच ख्याल के जन्मदाता किसे माना जाता है? तो बक्सू राम को। किसको? बक्सू राम को माना जाता है। किसको? बक्सू राम को जाना जाता है। भीलवाड़ा के जो बक्सू राम को माच या मंच ख्याल के जन्मदाता माना जाता है। जबकि आप लोगों को पता होगा नानू राम, नानू राम कहाँ के हैं दोस्तों? शेखावाटी चिड़ावा ख्याल के संबंधित है। तो जो नानू राम है ऑप्शन नंबर ए में, ये कहाँ के हैं? शेखावाटी, शेखावाटी चिड़ावा ख्याल से संबंधित है। उसी के बाद यहाँ पर लच्छीराम, इनका नाम तो आप बार बार में सुनते हो। लच्छी लच्छीराम जो थे उन्होंने कुचामनी ख्याल से संबंधित है। उसके अलावा बंसीधर भट्ट, जो बंसीधर भट्ट है तमाशा, तमाशा यानी कि जयपुर से संबंधित है, तमाशाओं से संबंधित है ये बंसीधर भट्ट। किससे? तमाशा, जयपुर से संबंधित है। अगला क्वेश्चन है, किस दुर्ग का प्रवेश द्वार नौलख का दरवाजा के नाम से जाना जाता है? तो नौलख का दरवाजा के नाम से किस गढ़ के किले, किले का द्वार है? तो ये रणथंभौर के दुर्ग का द्वार है नौलखा। क्या नाम है? नौलख का दरवाजा के नाम से जाना जाता है। साथ ही बात करूं, यहाँ पर नौलख का दरवाजा है, हाथी पोल है, गणेश पोल है। आप कभी मंदिर में गए होंगे ना गणेश जी के में, तो आपने देखा होगा शुरू में आता है नौलख का दरवाजा, हाथी पोल, गणेश पोल, सूरज पोल, त्रिपोलिया पोल, इस प्रकार के यहाँ पर प्रमुख पोल है। ये आप लोगों को याद ही होगा, ठीक है। रणथंभौर दुर्ग हमीर की आन बान शान और के लिए प्रसिद्ध है। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा नृत्य कालबेलिया जनजाति का नहीं है? तो कालबेलिया जनजाति का कौन सा नृत्य नहीं है? हिंडोलिया नृत्य जो कालबेली जनजाति का नहीं है। इसके अलावा इंडोनी, ठीक है, इंडोनी नृत्य, ठीक है, तो जो ये यहाँ पर नाम बता रहा हूँ हिंडोलिया, तो हिंडोलिया नृत्य नहीं है कालबेलिया का। इसके अलावा बागड़िया है, शंकरिया है, पणियारी है। और यहाँ पर दोस्तों हिंडोलिया की जगह यदि क्या था, इंडोली आता, तो इंडोली भी दोस्तों कालबेलिया का होता है, पर यहाँ पर हिंडोली तो है नहीं।
इंडोली तो है नहीं, ये वाला है हिंडोलिया, ये हिंडोलिया है। और यदि ये होता जो मैं बता रहा हूँ आप लोगों को, इंडोली, इंडो, इंडोनी, इंडोनी, ठीक है, ये वाला होता तो, तो कालबेलिया का है, पर ये वाला कालबेलिया का नहीं है, ठीक है ना। आप दोनों में अंतर याद रखिएगा। बिखेर प्रथा किससे संबंधित है? तो बिखेर जो प्रथा है ये किससे संबंधित है? तो बिखेर प्रथा दोस्तों मृत्यु से संबंधित है। किससे संबंधित है? मृत्यु से संबंधित। बिखेर मतलब कोई मर जाता है ना, उसके पीछे अपन कोई, आपने देखा होगा बहुत सारे लोग जो है पैसे फेंकते जाते हैं, ठीक है। जो कोई मर जाता है तो उसकी जो अर्थी है उसको लेके जाया जाता है, तो उसके पीछे पीछे पैसे फेंके जाते हैं, उसे बिखेर प्रथा कहते हैं। क्या कहते हैं? बिखेर प्रथा कहते हैं। अगला क्वेश्चन है, केसरिया बालम पधारो मारे देश, केसरिया बालम पधारो मारे देश गीत को अल्लाह जिलाई बाई ने किस राग में गाया था? तो अल्लाह जिलाई बाई किस राग की गायिका थी? ये तो बच्चे बच्चे को पता है, मांड गायिका थी। कि कौन सी गायिका थी? मांड गायिका थी। अल्लाह जिलाई बाई मांड गायिका थी। अल्लाह जिलाई बाई का जो संबंध है वो बीकानेर जिले से है। इनको दोस्तों पद्मश्री पुरस्कार कब मिला गया? तो आपको बताना है, सॉरी अभी मैंने अठारह सौ लिख दिया, तो उन्नीस सौ बयासी में मिला। कब? उन्नीस सौ बयासी में इन्हें पद्मश्री पुरस्कार से सब नवाजा गया, सम्मानित किया गया। अगला क्वेश्चन है, निम्नांकित में से असुमेलित है, असुमेलित क्या है? तो असुमेलित क्या है? बपंग वादक। अरे भाई बपंग वादक कौन थे बताओ फटाफट। जहूर खां मेवाती अलवर को भपंग का जो है जादूगर कहते हैं। किसको? जहूर खां मेवाती को। जहूर खां, जहूर खां मेवाती। तो यहाँ पर सुल्तान खां तो आना नहीं चाहिए, अपना आंसर हो जाएगा डी। खड़ताल वादक कौन थे? सदीक खां मिरासी। खड़ताल वादक सदीक खां मिराती। नड़ वादक करणाभील। कामैचा वादक कमल साकर खां। भपंग वादक जहूर खां मेवाती। तो आप याद रखिए मित्रों, जो भी मैं आपको क्वेश्चन करवा रहा हूँ रामबाण साबित होने वाले हैं, आपकी ज़िंदगी को बदलने वाले क्वेश्चन हैं। दोस्तों मेरे आपको टोटल ज़्यादा से ज़्यादा पैंतीस वीडियो मिलेंगे। पैंतीस वीडियो आपके जो है लाइफ को चेंज कर सकते हैं, यानी कि आप दोस्तों प्रयोगशाला सहायक बन सकते हो। क्या बन सकते हो? प्रयोगशाला सहायक, यानी कि lab Assistant आप बन सकते हो। तो आप लोग जो मैं पढ़ा रहा हूँ उन्हें ज़रूर ज़रूर पढ़ें, इन्हें बिल्कुल भी स्किप ना करें, अपने दोस्तों को भी बता दें ये बात। अगला क्वेश्चन, बैसाखी का त्यौहार मनाया जाता है। तो जो बैसाखी का त्यौहार है ये कब मनाया जाता है? तो बैसाखी का त्यौहार जो है तेरह अप्रैल को मनाया जाता है। कब मनाया जाता है? तेरह अप्रैल को मनाया जाता है। वैशाख का त्यौहार तेरह अप्रैल को मनाया जाता है। तेरह अप्रैल सोलह सौ निन्यानवे को गुरु गोविंद ने अमरिंदर साहिब यानी कि रोपड़ पंजाब में खालसा पंथ की स्थापना की थी, इसलिए इसी दिन से दोस्तों ये मनाया जा रहा है। तो आप याद रखिए, किसने? गुरु गोविंद सिंह ने अमरिंदर साहब रोपड़ पंजाब में खालसा पंथ की स्थापना की थी। किस पंथ की? खालसा पंथ की स्थापना की थी। अगला क्वेश्चन है आप लोगों के लिए, निम्नलिखित में से असुमेलित युग्म है। असुमेलित युग्म कौन सा है? उपरोक्त में से कोई भी असुमेलित नहीं है। मेवाड़ का खजुराहो जगत उदयपुर को कहा जाता है। पूछा जा सकता है मेवाड़ का खजुराहो जगत उदयपुर को कहा जाता है। उसी के अलावा राजस्थान का खजुराहो की बात करूं तो ये तो मैं बार बार में चिल्लाता हूं आपको, किराड़ू बाड़मेर में। हाडौती का खजुराहो बंड देवरा बारह। ये दोस्तों खजुराहो का मतलब क्या है? यहाँ पर दोस्तों नंगी मूर्तियां मिली है बहुत ज़्यादा संख्या में। क्या नग्न मूर्तियां जो यहाँ पर मिली है, इस कारण इसे खजुराहो कहते हैं। क्या कहते हैं? खजुराहो का मंदिर कहते हैं। ठीक है, मेवाड़ का खजुराहो जगत उदयपुर, राजस्थान का खजुराहो किराड़ू बाड़मेर, हाडौती का खजुराहो बंड देवरा बारह। ठीक है ना। अगला क्वेश्चन, तगड़ी नामक आभूषण कहाँ धारण किया जाता है? तगड़ी जो आभूषण है कमर में, तो आप ऐसे याद कर लेना, क्या है इसकी कमर तगड़ी। तो आप किसी भी प्रकार से याद कर सकते हैं दोस्तों, थोड़ा मैं आपको हिंट दे रहा हूँ ऐसे, तो क्या है इसकी कमर तगड़ी है, तो आप ऐसे भी याद कर सकते हैं कि क्या है कमर क्या है तगड़ी है, अच्छी है। तो आप क्या करेंगे, एक आपको ये याद हो जाएगा कि तगड़ी कहाँ पहनते हैं, कमर में, क्योंकि कमर क्या होती है, तगड़ी होती है। ठीक है, तो ऐसे आप याद कर सकते हैं, बस आपको याद होना चाहिए। एंड ऑफ द मकसद अपना यही है कि अपना आंसर सही चला जाए, अपन कैसे भी याद कर सकते हैं। अगला क्वेश्चन है, पटवों की हवेली का निर्माण किसके द्वारा करवाया गया? पटवों की हवेली का निर्माण किसके द्वारा करवाया गया? तो पटवा की हवेली का निर्माण सेठ गुमान चंद के द्वारा करवाया गया। पटवा की हवेली का निर्माण सेठ गुमान चंद पटवा द्वारा अठारहवीं सदी के उत्तरार्ध में करवाया गया। कब? अठारहवीं सदी में करवाया गया। तो आप ये लोग जो है याद रखिएगा दोस्तों, ये सारे क्वेश्चन आप लोगों के लिए बहुत ही अच्छे हैं। पटवों की जो हवेली है पांच हवेलियों से मिलकर बनी है। कितनी हवेलियों से? पांच हवेलियों से मिलकर बनी है। छियासठ झरोखे हैं जिसमें दोस्तों पांच मंजिला छियासठ झरोखे हैं इसमें, याद रखिएगा। अगला क्वेश्चन है आपके लिए, मेला और स्थान। मेला और स्थान आपको सुमेलित करना है।
कपिल मुनि का मेला, कपिल मुनि का मेला बीकानेर में। कहाँ पर लगता है कपिल मुनि का? बीकानेर में। ग्रीष्म महोत्सव, अरे सभी को पता है सिरोही में, माउंट आबू में लगता है कि नहीं लगता है? ग्रीष्म महोत्सव लगता है। सालासर बालाजी का, अरे सभी को पता है चूरू में है। कहाँ है? सालासर बालाजी का जो मंदिर है चूरू स्थान में है। जबकि भरतरी का मेला मैं आप लोगों को रोजाना बोलता हूँ, चिल्ला चिल्ला के बोलता हूँ कि सरिस्का के जंगलों में है। सरिस्का के जंगलों में, सरिस्का के जंगल कहाँ है? अलवर में है। तो अपना ऑप्शन भी क्या होना चाहिए? अलवर होना चाहिए। तो मैं बताता हूँ कि नहीं बताता हूँ आपको ये बातें रोजाना बताता हूँ ना, तो फिर गलती नहीं करनी है पेपर में। चलो कोई नहीं, आज तो गलती कर दी, पेपर में मत करना। अगला क्वेश्चन है, जल पीपी, जल पीपी किस जिले का शुभंकर है? जल पीपी किस जिले का शुभंकर है? जल पीपी, तो जल पीपी बांसवाड़ा जिले का शुभंकर है। जल पीपी कहाँ का है? बांसवाड़ा का शुभंकर है। डूंगरपुर का क्या शुभंकर है? जंगली दोख। डूंगरपुर जिले का शुभंकर है जंगली दोख। हनुमानगढ़ जिले का शुभंकर है छोटा किलकिल। छोटा किलकिल कहाँ का शुभंकर है? हनुमानगढ़ का। चित्तौड़ जिले का शुभंकर क्या है? गोसिंगा या गटेल, नाम दोनों में से कोई सा भी आ सकता है। चित्तौड़गढ़ का शुभंकर है चौसिंगा या गटेल। अजमेर का शुभंकर क्या है? खड़मोर। याद रख लेना, पूछा जाता है बार बार में, इसलिए बता रहा हूँ, मजाक में नहीं बता रहा। अजमेर का खड़मोर और भीलवाड़ा का मोर, याद रखना। चलो अगला क्वेश्चन है, राजस्थान में मैंगनीज के भंडार कौन सी चट्टानों में पाए जाते हैं? राजस्थान में मैंगनीज के भंडार कौन सी चट्टानों में पाए जाते हैं? तो ये पाए जाते हैं धारवाड़ क्रम की चट्टानों में। किस चट्टानों में? धारवाड़ क्रम की चट्टानों में। अगला क्वेश्चन होगा, राजस्थान में बड़ा अपवाह तंत्र कौन सा है? राजस्थान में सबसे बड़ा अपवाह तंत्र कौन सा है? तो सबसे बड़ा अपवाह तंत्र कौन सा है? आंतरिक अपवाह तंत्र। कौन सा है? आंतरिक अपवाह तंत्र। राजस्थान में सबसे बड़ा अपवाह तंत्र है आंतरिक, जो कुल अपवाह तंत्र का लगभग 60% हिस्सा है। कितना? 60%। अगला क्वेश्चन, गाय की किस किस्म को रेंडा व अजमेरा नाम से जाना जाता है? तो कौन सी नस्ल को, गाय की ऐसी नस्ल है जिसे रेंडा या अजमेरा के नाम से जाना जाता है? तो गिर जो गाय की नस्ल है इसे रेंडा या अजमेरा के नाम से भी जाना जाता है। रेंडा या अजमेरा के नाम से जाना जाता है, आप याद रखिएगा।
ठीक है ना, गिर को, गिर को जो है इसके नाम से जाना जाता है। किसके नाम से? अजमेरा या रेंडा के नाम से जाना जाता है, जो कि कहाँ पाई जाती है? मध्य राजस्थान में अजमेर के आसपास पाई जाती है। कहाँ पाई जाती है? मध्य राजस्थान में अजमेर के आसपास पाई जाती है। अगला क्वेश्चन है, काली मृदा, काली मृदा कपास के लिए उपयोगी मानी जाती है, इसका उत्तरदायी कारण क्या है? जल धारण क्षमता सर्वाधिक होती है। जो काली मिट्टी होती है इसकी जल धारण जो क्षमता होती है वो क्या होती है? सर्वाधिक होती है। हरियाली परियोजना का शुभारंभ कब किया गया? बताइए, हरियाली परियोजना का शुभारंभ कब किया गया? हरियाली परियोजना का संबंध 27 जनवरी 2003 को, 27 जनवरी 2003 को किया गया। 27 जनवरी 2003 को हरियाली परियोजना का शुभारंभ किया गया। अगला क्वेश्चन है, उमेदगंज पक्षी विहार कंजर्वेशन रिजर्व कौन से जिले में है? तो उमेदगंज जो पक्षी विहार कंजर्वेशन है वह कौन से जिले में है? तो कौन से जिले में है? कोटा में। कहाँ पर है? कोटा में है। आप लोगों को याद रखना है, उमेदगंज पक्षी विहार कंजर्वेशन रिजर्व कोटा में। उसी के अलावा आप जो यहाँ पर तीनों ऑप्शन है उनकी भी बता देता हूँ। जो बीड़ झुंझुनू, बीड़ झुंझुनू कंजर्वेशन रिजर्व है, बंसियाल, बंसियाल खेतड़ी कंजर्वेशन रिजर्व ये झुंझुनू में है। इसके अलावा बात करूं जोड़ बीड़ गढ़वाल कंजर्वेशन रिजर्व, जोड़ बीड़ का नाम आपको याद आना चाहिए तो बीकानेर में है। बिसलपुर कंजर्वेशन रिजर्व तो टोंक में। दोस्तों आप बिसलपुर से टोंक निकाल सकते हो, जोड़ बीड़ से बीकानेर निकाल सकते हो, और आप इन लोग इन चीज़ों से जो खेतड़ी से झुंझुनू का आराम से निकाल सकते हो, चाहे तो आप लोग जो है आराम से कर सकते हो। उमेदगंज कहाँ है? कोटा में है। तो आप इस प्रकार इसे याद भी कर सकते हैं। यदि आपको जगह का नाम पता है कि ये जगह कहाँ पर है तो आप इजीली उनका आंसर भी दे पा सकते हैं। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से निम्नलिखित किस नदी को झालावाड़ का शोक की संज्ञा दी जाती है? तो बताइए, निम्नलिखित में से किस नदी को झालावाड़ का शोक किसे कहा जाता है? किस नदी को कहा जाता है? काली सिंध नदी को झालावाड़ का शोक कहा जाता है। क्या कहा जाता है? झालावाड़ का शोक कहा जाता है। काली सिंध नदी का जो उद्गम होता है वह मध्य प्रदेश के बागली ग्राम की पहाड़ियों से होता है। कहाँ से होता है? मध्य प्रदेश की बागली ग्राम की पहाड़ियों से होता है। राजस्थान में काली सिंध का जो प्रवेश है बिंदा रायपुर झालावाड़ से होता है और नानेरा कोटा चंबल में मिल जाती है। कहाँ पर? नानेरा गांव जो है कोटा में, चंबल में मिल जाती है। अगला क्वेश्चन है आपके लिए, किस भौगोलिक क्षेत्र में, किस भौगोलिक क्षेत्र में उपार्द्र जलवायु पाई जाती है? किस भौगोलिक क्षेत्र में उपार्द्र जलवायु पाई जाती है? तो उपार्द्र जलवायु जो है अरावली पर्वतीय प्रदेश में पाई जाती है।
अगला क्वेश्चन है, केंद्रीय शुष्क बागवानी संस्थान की स्थापना कब की गई? केंद्रीय शुष्क बागवानी संस्थान की स्थापना कब की गई? तो कब की गई? इसका जवाब होगा 27 सितंबर 2000 को। कब? 27 सितंबर 2000 को दोस्तों केंद्रीय शुष्क बागवानी संस्थान की स्थापना की गई। ठीक है, कहाँ पर की गई थी दोस्तों ये? बिछावत बीकानेर में। केंद्रीय शुष्क बागवानी संस्थान की स्थापना 27 सितंबर 2000 को बिछावत बीकानेर में स्थापना की गई। अगला क्वेश्चन है, गोचनी या बेजड़, गोचनी या बेजड़ का तात्पर्य है, गोचनी या बेजड़ का तात्पर्य है तो क्या तात्पर्य होगा? गेहूं एवं जौ के साथ चने का मिश्रण, गेहूं एवं जौ के साथ चने का मिश्रण गोचनी या बेजड़ कहा जाता है। अगला क्वेश्चन होगा, यहाँ पर क्वेश्चन क्या है, निम्नलिखित में से ग्लोबल वार्मिंग के दुष्परिणाम हैं। निम्नलिखित में से ग्लोबल वार्मिंग के दुष्परिणाम हैं, तो क्या होंगे इसके दुष्परिणाम? तो इसके दुष्परिणाम आप बताइए फटाफट। क्या होगा? पृथ्वी के औसत तापमान में वृद्धि सही है, तापमान में कमी नहीं होगी, वर्षा में अनियमितता, ग्लेशियर का पिघलना, तो एक तीन चार किसमें है? Option number C right answer होगा। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से हकरा का संबंध है, तो हकरा का संबंध किससे है? हकरा का संबंध है घग्गर नदी से। हकरा का संबंध किससे है? घग्गर नदी से। क्या है दोस्तों? घग्गर नदी के जो प्रवाह क्षेत्र को हनुमानगढ़ में नाली कहते हैं। दोस्तों हनुमानगढ़ में क्या कहते हैं घग्गर नदी के प्रवाह क्षेत्र को? नाली। जबकि फोर्ट अब्बास पाकिस्तान में, फोर्ट अब्बास जो पाकिस्तान में एक जगह है वहाँ पर इसे कहते हैं हकरा। हनुमानगढ़ में नाली, फोर्ट अब्बास पाकिस्तान में हकरा कहा जाता है। तो ये आपको याद रखना है। जबकि जो यहाँ पर लिखा हुआ है कांतली नदी, कांतली नदी का जो प्रवाह क्षेत्र है उसे तोरावाटी कहते हैं। और साथ ही में यहाँ पर लूणी नदी का प्रवाह क्षेत्र है जालोर में रेड या नेडा कहते हैं। तो लूणी नदी का जो प्रवाह क्षेत्र है उसे रेड या नेडा कहा जाता है। तो ये बातें भी आप याद रखा करो, ये आपके लिए काम आ गई। सरदार समंद झील किस जिले में स्थित है? सरदार समंद झील किस जिले में है? सरदार समंद झील जो है पाली में। कहाँ पर है? सरदार समंद झील जो है पाली में है। कहाँ पर है? पाली में है। उसके अलावा सरदार समंद झील है, हेमावास है, जवाई बांध है, ये सब पाली में। उसी के अलावा बात करूँ राजसमंद, नंद नंद संबंध झील, ये कहाँ है? राजसमंद में। राजसमंद और नंद संबंध झील की बात करें तो राजसमंद में नक्की झील, दोस्तों इसके बारे में कहा जाता है कि देवताओं ने अपने नाखूनों से इस झील को खोदा था। ये सिरोही में। कायलाना झील दोस्तों आपके जोधपुर में, ठीक है ना। तो मैंने आपको सारे बता दिए इसके ऑप्शन। बताइए अगला क्वेश्चन, पशु गणना 2019 के अनुसार राजस्थान में कुल पशुधन कितना था? पशु गणना 2019 के अनुसार राजस्थान में कुल पशु कितना था? तो पशुधन कितना था 2019 में? तो पाँच सौ अड़सठ पॉइंट।
ज़ीरो एक लाख, ठीक है, या आप याद रखिएगा। जिसमें बात करें राज्य में कुक्कुट, मतलब जो मुर्गे थे, कुक्कुट थे, वो एक सौ छियालीस पॉइंट तेईस लाख थे। कितने थे? एक सौ छियालीस पॉइंट तेईस लाख कुक्कुट थे। अगला क्वेश्चन है, पाली जिला निम्नलिखित में से किस जिले के साथ सीमा नहीं बनाता? तो पाली जिला आठ जिलों के साथ सीमा बनाता है, परंतु किस जिले के साथ सीमा नहीं बनाता? तो भीलवाड़ा के साथ सीमा नहीं बनाता। पाली किस किस के साथ सीमा बनाता है? सबसे ज़्यादा सीमा बनाता है आठ जिलों के साथ पाली। कौन कौन से जिला है? उदयपुर, अजमेर, नागौर, राजसमंद, चार हो गए। जालोर, बाड़मेर, जोधपुर, सिरोही, चार हो गए। कितने हो गए? आठ हो गए टोटल। तो पाली जो है भीलवाड़ा के साथ तो साझा नहीं बनाता सीमा। अगला क्वेश्चन है, क्वेश्चन है अरब सागरीय मानसून का सर्वाधिक ठहराव कौन से जिले में? अरब सागरीय जो मानसून होता है इसका सर्वाधिक ठहराव किस जिले में? तो सिरोही में। कहाँ पर है? सिरोही में सर्वाधिक इसका ठहराव होता है। अरब सागरीय मानसून शाखा राजस्थान में सर्वप्रथम बांसवाड़ा जिले में क्या करती है? प्रवेश करती है। कहाँ प्रवेश करती है? बांसवाड़ा जिले में प्रवेश करती है। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से प्रमुख नकदी फसल है। नकदी फसल जिससे डायरेक्ट पैसा आ सके, पैसा आ सके सीधा डायरेक्ट, ठीक है। आपके जैसे सरसों गेहूं इनसे डायरेक्ट पैसा नहीं आता, इससे क्या होता है, सीधा पैसा आता है, खाने वाने में काम नहीं ले सकते। ऐसी कौन सी है आपको बताना है फटाफट। कपास, कपास को खा सकते हो क्या? नहीं ना, कपास एक नकदी फसल है, तो आप याद रखिएगा। जबकि खाद्यान्न फसलों की बात करें तो होती है गेहूं, बाजरा, चावल, मक्का, ये खाद्यान्न होती है, ठीक है ना। कपास के लिए काली मिट्टी उपयुक्त होती है, काली मिट्टी को रेगुर मिट्टी भी कहते हैं। कौन सी मिट्टी? रेगुर मिट्टी। और कपास को सफ़ेद सोना कहा जाता है। क्या कहा जाता है? सफ़ेद सोना कहा जाता है। अगला क्वेश्चन, राजस्थान में एकीकरण के पश्चात प्रथम पशु गणना कब की गई? तो राजस्थान में एकीकरण के बाद उन्नीस सौ छप्पन में एकीकरण हुआ, उसके बाद कब कब पशु गणना की गई बताइए। सभी का जवाब होगा वर्ष उन्नीस सौ इकसठ। अरे इक्यावन तो कोई मूर्ख ही होगा, निन्यानवे में कोई मूर्ख ही होगा जो लगाएगा। एकीकरण के बाद पूछा गया है यहाँ पर तो तो कोई मूर्ख ही होगा जो ऐसे आंसर लगा देगा बिना सोचे समझे, ठीक है। ये दोनों लगाए तो मेरे को कुछ समझ में आता है, परंतु वर्ष उन्नीस सौ इकसठ सही होगा एकदम, ठीक है। राजस्थान में एकीकरण पश्चात प्रथम वर्ष पशु गणना उन्नीस सौ इकसठ में की गई, जबकि हम बात करें ग्राम स्तर पर प्रथम पशु गणना वर्ष 1977 में, ग्राम स्तर की बात करें तो प्रथम बार 1977 में की गई। याद रखना है, सभी को बता दीजिएगा।
की जो है क्लास चल रही है शानदार, वीडियो को शेयर कर दो। राजस्थान के साथ न्यूनतम तथा सर्वाधिक अंतर्राज्यीय सीमा बनाने वाले राज्यों का संयुग्म है। राजस्थान के साथ न्यूनतम तथा सर्वाधिक अंतर्राज्यीय सीमा, यानी कि अंतर्राज्यीय सीमा बनाने वाले राज्य, अरे सभी को पता है भाई न्यूनतम तो पंजाब के साथ है। क्या है? पंजाब के साथ है 89 किलोमीटर, जबकि जबकि मध्य प्रदेश के साथ 1600 किलोमीटर है, जो कि सर्वाधिक है। तो पंजाब और मध्य प्रदेश कहाँ नजर आ रहा है? ऑप्शन नंबर सी में। और आपको थोड़ी बहुत और भी बता देता हूँ, ज्ञान की बातें हैं तो बता देनी चाहिए। तो गुजरात, गुजरात की जो सीमा है वो राजस्थान के साथ मिलती है 1022 किलोमीटर, हरियाणा की मिलती है बारह सौ बासठ किलोमीटर। वहीं बात करें उत्तर प्रदेश की तो 877। तो याद हो गया, पंजाब 89 किलोमीटर दूसरे नंबर पे, उत्तर प्रदेश 877 किलोमीटर तीसरे नंबर पे, गुजरात 1022 किलोमीटर चौथे नंबर पे बात करूँ हरियाणा बारह सौ बासठ किलोमीटर। तो वही बात करता हूँ सर्वाधिक, यानी कि सबसे ज़्यादा पांचवें जो राज्य हैं, पांच जिले मिलते हैं हमारे राजस्थान के साथ सीमा पर साझा करते हैं, 1600 किलोमीटर। तो दोस्तों कैसा लगा हमारे 50 क्वेश्चन, एक बार कमेंट करके बताओ, ताकि फिर आगे 50 क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। फटाफट कमेंट करो। 50 क्वेश्चन कंप्लीट हो गए, हमारा अर्ध शतक लग गया, अभी शतक लगाना बाकी है, अर्ध शतक लगा है, अभी शतक लगाना बाकी है। क्या आप लोगों को प्रश्न क्वेश्चन पसंद आए? फटाफट कमेंट करके मुझे ज़रूर बताइए। इसी प्रकार लगातार आपकी मैं हेल्प करता रहूँगा। पूरी पूरी कोशिश है मेरी तरफ से कि आपको lab assistant बनाना मेरा मकसद है। तो आप फटाफट से इस वीडियो को शेयर कर दीजिए। और आपको दिन में एक साइंस का मॉडल पेपर मिलेगा, साथ में रात में आपको दोस्तों एक gk का पार्ट मिलेगा, जिसमें लगभग ढाई तीन सौ क्वेश्चन होंगे, ढाई तीन सौ क्वेश्चन होंगे आपके। तो आप याद रखिएगा, जो भी मैं पढ़ा रहा हूँ आप लोगों को, ये आपकी ज़िंदगी को बदल सकते हैं। तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। बायोडीजल के लिए किस पौधे की खेती की जाती है? बायोडीजल के लिए किस पौधे की खेती की जाती है? तो आप सभी लोगों को याद रखना है, तो ये रतन जोत का पौधा होता है। किसका? रतन जोत का जो पौधा होता है उसी से जो है बायोडीजल निकाला जाता है। तो आप लोग याद रखिएगा कि रतन जोत जो पौधा है राजस्थान के किस किस जिले में पाया जाता है, ये पूछा जा सकता है। तो राजस्थान के राजसमंद, डूंगरपुर, चित्तौड़ और उदयपुर में, ठीक है, तो इधर पाया जाता है ये। अगला क्वेश्चन होगा, सम्मिलित कीजिए वन्य जीव अभ्यारण्य और जिला। वन्य जीव अभ्यारण्य और जिले को आपको सुमेलित करना है। चलिए सुमेलित कीजिए। रामगढ़ विषधारी, रामगढ़ विषधारी सभी को पता है बूंदी में। जवाहर सागर कहाँ है? चित्तौड़ में है। ताल छापर चूरू में, वन विहार धौलपुर में। अपना ऑप्शन ऑप्शन कौन सा ऑप्शन ऑप्शन कौन सा होगा? Option number B right answer होगा।
अगला क्वेश्चन, निम्नांकित में से कर्क रेखा के दक्षिण में स्थित है। तो कर्क रेखा दक्षिण में स्थित है, बताइए कहाँ पर है? तो सही जवाब हो जाएगा कुशलगढ़ बांसवाड़ा में। कुशलगढ़ कर्क रेखा राजस्थान में डूंगरपुर जिले के दक्षिण में को छूती हुए बांसवाड़ा में लगभग मध्य से गुजरती है। कर्क रेखा आपको याद रखनी है, दक्षिण की एकमात्र तहसील कुशलगढ़ बांसवाड़ा में स्थित है। ठीक है, कर्क रेखा की लंबाई, टोटल लंबाई पूछ लिया जाए आप लोगों से तो क्या होगा? 26 किलोमीटर जो है राजस्थान में होके गुजरती है कर्क रेखा। कितना किलोमीटर? 26 किलोमीटर। अगला क्वेश्चन, निम्नलिखित में से चूही देह, बताइएगा निम्नलिखित में से चूली देह परियोजना का संबंध किस जिले से है? चूली देह परियोजना का संबंध किस जिले से है? तो सही जवाब होगा करौली से। किससे? करौली से होगा। चूली देह परियोजना का संबंध करौली से है। साथ ही में सवाई माधोपुर में कौन कौन सी परियोजना है? मोरेल बांध परियोजना मोरेल नदी पे, ईसरदा बांध परियोजना बनास नदी पे। तो ये सवाई माधोपुर की परियोजना हो गई, याद रखना ये परियोजना बार बार में आती है मित्रों, ईसरदा वाली तो खासकर। भरतपुर में कौन कौन सी परियोजना है? मोती झील बांध रूपारेल नदी पर है, अजान बाणगंगा और गंभीरी नदी पर है, बंद बारेठा, याद रखना ये सब भरतपुर में है। करौली में क्या क्या है? पांचना बांध है जो मिट्टी से निर्मित है, पांच नदियों के संगम पर बना हुआ है पांचना बांध जो करौली में है। कौन कौन सी नदियां हैं? माची, बेराव, बरखेड़ा, अट्टा, भदावरी पर स्थित है। ठीक है, अगला क्वेश्चन है आपके लिए, देश के कुल दलहन उत्पादन में राजस्थान योगदान कितना प्रतिशत कर रहा है? देश का कुल जो दाल उत्पादन करता है देश, उसमें राजस्थान का कितना योगदान है? तो 19.41 प्रतिशत देश में योगदान कर रहा है। देश में कुल चने की बात करें तो तेईस पॉइंट चौवालीस, देश में कुल तिलहन उत्पादन की बात करें बीस पॉइंट तीस, सरसों राई की बात करें तो छियालीस पॉइंट अट्ठाईस प्रतिशत हमारा जो राजस्थान है वो उत्पादित करता है। पूर्णतः राजस्थान राज्य में बहने वाली सबसे लंबी नदी कौन सी है? पूर्णतः राजस्थान में बहने वाली सबसे लंबी नदी है बनास। अगला क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन सा युग्म सुमेलित नहीं है? वन्य जीव, शुभंकर और जिला, कौन सा सुमेलित नहीं है? ठीक है, भीलवाड़ा का तो मैं रोज चिल्ला चिल्ला के बोलता हूं कि भीलवाड़ा का मोर है। और बताओ फटाफट, कौन सा सुमेलित नहीं है? कौन सा नहीं है बताओ फटाफट। जयपुर का, अरे जयपुर का ही तो चीतल होता है, राजहंस थोड़ी है। जयपुर का क्या है? चीतल। जयपुर का क्या है? चीतल है। और जालोर का क्या है? जालोर का है भालू, सही है। भीलवाड़ा का मोर, जयपुर का चीतल, झुंझुनू का काला तीतर। तो यह अपना ऑप्शन कौन सा होता है? सी ऑप्शन सही होता है। झुंझुनू का क्या है? काला तीतर है। बीकानेर का क्या है? बट तीतर। तो आप याद रखना है दोस्तों, झुंझुनू का काला तितर, झुंझुनू का काला तितर, बीकानेर का भट तितर, झुंझुनू का काला तितर, भटनेर का ये बीकानेर का भट्ट तीतर। तो आप इस प्रकार याद रखो, थोड़ा याद हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, काला हिरण से आपके काला तीतर से कैसे याद रखोगे? काले जो क्या है, काले जो हिरण है वो कहाँ मिलते हैं? चूरू में। तो चूरू के पास में क्या है? झुंझुनू है। तो याद रख लेना काला तीतर कहाँ मिलते हैं? झुंझुनू में। ठीक है, अगला क्वेश्चन है, वर्टिसोल राजस्थान के निम्नलिखित में से किस जिले में पाई जाती है? तो वर्टिसोल तो दोस्तों हाडौती क्षेत्र में पाई जाती है। सही है नहीं है? सही है ना, तो कोटा में पाई जाएगी। अगला क्वेश्चन है, ध्यान से देखिएगा, निम्नलिखित में से सिंचाई परियोजना में से किसका संबंध झालावाड़ जिले से नहीं है? तो झालावाड़ जिले से संबंधित कौन सी नहीं है? तो झालावाड़ से संबंधित बिलास नहीं है, जबकि भीम सागर, छापी, हरिश्चंद्र सागर ये सब जो है झालावाड़ से संबंधित है। ठीक है, बिलास, परवन, लासी, बिलास, परवन, लासी ये कहाँ से संबंधित है? बारां से संबंधित है। कहाँ से है मित्रों? याद रखिएगा कि विलास, परवन, लासी, पूछ लिया जाए कि विलास, परवन, लासी कौन सी, कौन से जिले की परियोजना है, तो बारां जिले की परियोजना होगी। ठीक है ना, याद रखिएगा। अगला क्वेश्चन है, अगला है यहाँ पर को एस सात सौ सड़सठ किस फसल की किस्म है? बताइए। को एस, को एस सात सौ सड़सठ किसकी जो है किस्म है? तो ये है गन्ने की। किसकी है? गन्ने की है। गन्ने की और भी जो है नस्लें किस्में हैं, बताया, बता देता हूँ। वो को कौन सी है एक याद रखना, ओ को चार सौ उन्नीस, वो को चार सौ उन्नीस, को चार सौ उन्नीस, याद रखिएगा। को एस सात सौ सड़सठ, को सात सौ उन्नीस, तो याद रखिएगा ये दोनों फसलें किसकी, किसमें किसकी है? गन्ने की। गेहूं की कौन कौन सी है? कल्याण सोना, मंगला, राज तीन, तीन हजार सत्तर, मक्का की है माही, माही कंचन, सविता, ये किसकी है? मक्के की है। चावल की है बासमती। ठीक है ना, ये जो कुछ कुछ मैंने बताया आपको ये याद रख लेना। अगला क्वेश्चन है, राजस्थान में राजस्थानी भाषा, साहित्य, कला और संस्कृति का म्यूजियम कहाँ बनेगा? राज्य में राजस्थानी भाषा, साहित्य, कला और संस्कृति का म्यूजियम कहाँ बनेगा? कहाँ पर बनेगा म्यूजियम? जल्दी से कमेंट करके बताइएगा। तो ये बनेगा बीकानेर में। कहाँ? बीकानेर में। नेक्स्ट क्वेश्चन होगा आपके लिए, देश का सबसे बड़ा, देश का सबसे बड़ा इलेक्ट्रिक वाहन ईवी चार्जिंग स्टेशन किस राष्ट्रीय राजमार्ग पर खोला गया है? तो कहाँ पर खोला गया है, किस राष्ट्रीय राजमार्ग पर? तो ये राष्ट्रीय राजमार्ग 48 पर खोला गया है। कहाँ पर? राष्ट्रीय राजमार्ग 48 पर खोला गया है। चार पहिया वाहनों के लिए 100 चार्जिंग पॉइंट की क्षमता वाला देश का सबसे बड़ा इलेक्ट्रिक वाहन ईवी चार्जिंग स्टेशन गुरुग्राम में शुरू किया गया है। कहाँ पर? गुरुग्राम में। अगला क्वेश्चन है, राजस्थान राज्य उपभोक्ता, राजस्थान राज्य उपभोक्ता विवाद प्रतिशोध आयोग जयपुर के अध्यक्ष बनवारी लाल शर्मा ने किस पोर्टल की शुरुआत की है? तो किस पोर्टल की शुरुआत की है? तो ये की है ई दाखिल की। किसकी? ई दाखिल की शुरुआत की है। किसकी? ई दाखिल की।
अगला क्वेश्चन, प्रदेश के किस जैविक उद्यान में म्यूजियम व आर्ट गैलरी बनाई जाएगी? प्रदेश के किस जैविक उद्यान में म्यूजियम व आर्ट गैलरी बनाई जाएगी? कहाँ पर बनाई जाएगी? माचिया सफारी पार्क जोधपुर में। माचिया सफारी पार्क जोधपुर में स्थित, जिसे अब आम पर्यटकों के लिए खोला जाएगा। इस किले के अंदर स्वतंत्रता सेनानियों को नज़रबंद रखा जाता था। तो ये आप याद रखिएगा कि यहाँ पर माचिया सफारी पार्क में जोधपुर में गैलरी, म्यूजियम व आर्ट गैलरी बनाई जाएगी। अगला क्वेश्चन है, 19 फरवरी 2022 से 25 फरवरी 2022 तक इंडियन एयरफोर्स और रॉयल एयरफोर्स ऑफ ओमान के बीच संयुक्त युद्धाभ्यास कहाँ आयोजित हुआ? तो आपको बताना है ये युद्धाभ्यास कहाँ पर आयोजित हुआ। तो ये हुआ था जोधपुर में। कहाँ हुआ था? जोधपुर में आयोजित हुआ था यह युद्ध अभ्यास। अगला क्वेश्चन है, भारतमाला भारतमाला प्रोजेक्ट के तहत पश्चिमी सीमा के पास निर्माणाधीन economic corridor Amritsar Jamsar expressway का कितना भाग राजस्थान से गुजर रहा है? तो भारतमाला प्रोजेक्ट के तहत पश्चिमी सीमा के पास निर्माणाधीन economic corridor Amritsar Jamnagar expressway का कितना प्रतिशत, कितना भाग, कितना किलोमीटर राजस्थान में से गुजरेगा? तो इसका सही जवाब होगा 636 किलोमीटर। कितना? 636 किलोमीटर। तो आप ये याद भी रख लीजिएगा, ठीक है। जिसकी कुल लंबाई कितने दोस्तों, अमृतसर जामसागर एक्सप्रेस की, की लंबाई पूछ ली जाए तो बारह हज़ार दो सौ इकतालीस, बारह हज़ार दो सौ इकतालीस में से छः सौ छत्तीस हमारे राजस्थान में होके गुजरेगा। इसका निर्माण भारतमाला प्रोजेक्ट के तहत किया जा रहा है। अगला क्वेश्चन है, राज्य सरकार ने प्रदेश में राज्य सरकार ने प्रदेश में सभी श्रेणियों के लिए न्यूनतम मजदूरी की दरों में कितने रुपए प्रतिदिन बढ़ाने का निर्णय लिया है? तो कितने रुपए बढ़ाने का निर्णय लिया है? सात रुपये प्रतिदिन बढ़ाने का निर्णय लिया है। अगला क्वेश्चन है, राजस्थान अंतर्राष्ट्रीय फिल्म महोत्सव यानी कि आर I F में हसरत जयपुरी पुरस्कार से किसे सम्मानित किया गया? अंतर्राष्ट्रीय फिल्म महोत्सव हसरत जयपुरी पुरस्कार से किसे सम्मानित किया गया? तो किसे किया गया? तो शहीद कादरी को। किसको? शहीद कादरी को जो है सम्मानित किया गया। किससे? हसरत जयपुरी पुरस्कार से। अगला क्वेश्चन है, जोधपुर में स्थित राष्ट्रीय पादप आनुवांशिकी संस्थान, जोधपुर में स्थित राष्ट्रीय पादप आनुवांशिकी संस्थान ब्यूरो की शोध के अनुसार प्रदेश के किस क्षेत्र में पाई जाने वाली सरसों दुनिया में संभवतः सबसे ताकतवर वेराइटी की है? तो बताइए, जोधपुर में स्थित राष्ट्रीय पादप आनुवांशिकी संस्थान ब्यूरो की शोध के अनुसार प्रदेश में किस क्षेत्र में पाई जाने वाली सरसों दुनिया में संभवतः सबसे ताकतवर वेराइटी की जो है सरसों है? तो बताइए, उनहत्तरवें का सही जवाब हो जाएगा अरावली बेल्ट में। जो अरावली बेल्ट में जो सरसों पाई जाती है वह सबसे ताकतवर है विश्व में, दुनिया में।
अगला क्वेश्चन, कृषि विश्वविद्यालय खुंडियाला, कृषि विश्वविद्यालय खुंडियाला जोधपुर में अनुसार दुग्ध उत्पादन में राज्य का देश में कौन सा स्थान है? तो जोधपुर के अनुसार दुग्ध उत्पादन में राज्य का कौन सा स्थान है? कृषि विश्वविद्यालय खूंडिया जोधपुर के अनुसार दुग्ध उत्पादन में राज्य का देश में कौन सा स्थान है? पूरे भारत में राजस्थान का स्थान कौन सा है? दूसरा, सेकंड नंबर पर है हमारा राजस्थान। अगला क्वेश्चन, दयानंद सरस्वती ने पाखंड खंडिनी, दयानंद सरस्वती ने पाखंड खंडिनी पताका कहाँ और कब लहराई थी? तो बताना है आपको, इसका जवाब हो जाएगा आगरा में अठारह में लहराया था। ठीक है, कहाँ? आगरा में। कब? अठारह में जो है पाखंड खंडिनी पताका लहराई थी। निम्नलिखित में से असुमेलित युग्म कौन सा है? भवन और स्थान। तो आप बताइए असुमेलित कौन सा है? तो असम्मिलित है आपको बताना है। ठीक है, जल्दी से बताइएगा। दोस्तों ये जो सेंट फोर्ट जॉर्ज है ना, ये अहमदाबाद में नहीं है, अहमदाबाद में नहीं है, कहाँ है? मद्रास में। कहाँ है? मद्रास में। तो अपना ऑप्शन तो सही हो जाएगा ये। विक्टोरिया मेमोरियल कहाँ है? कलकत्ता में। विक्टोरिया मेमोरियल कहाँ है? कलकत्ता में। मेयो कॉलेज कहाँ है? इलाहाबाद में। गेटवे ऑफ इंडिया मुंबई में। गेटवे ऑफ इंडिया मुंबई में। ठीक है, एक मेयो कॉलेज राजस्थान में भी अजमेर में, पर इसमें अजमेर ऑप्शन है नहीं ना, तो अपना गलत तो ये आ रहा है। ठीक है, तो आप याद रखिए ये। अगला क्वेश्चन है, निम्नांकित में से असुमेलित युग्म कौन सा है? निम्नलिखित में से असुमेलित युग्म कौन सा है? असुमेलित युग्म कौन सा है आपको बताना है। मैं नास्तिक क्यों हूं, ये किसने कहा? भगत सिंह ने। सही है। Anand Math Bankim Chandra Chattopadhyay, the Indian struggle Subhash Chandra Bose, इस इन्होंने लिखा था। ठीक है ना, ये जो देख सकते हो यहाँ पर याद रखिए। जबकि इंडिया डिवाइडेड, तो इंडिया डिवाइडेड ये किसने कहा था? डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद ने। किसने लिखी है? इंडिया डिवाइडेड किसने लिखी? डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद ने। जबकि यहाँ पर क्या आ रहा है ऑप्शन? बाल गंगाधर तिलक, तो ये गलत हो जाएगा। अपना option number D right answer हो जाएगा। इंडिया डिवाइडेड किसने लिखी? डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद। ठीक है, अगला क्वेश्चन है आप लोगों के लिए, निम्नलिखित में से कौन सा वाइसराय बंग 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 से संबंधित था? निम्नलिखित में से कौन सा जो वाइसराय था बंग बंग से संबंधित था? तो बंग बंग से संबंधित कौन था? लॉर्ड कर्जन। कौन था बंग बंग से संबंधित? लॉर्ड कर्जन था। कौन? Lord Curzon. अगला क्वेश्चन, निम्नलिखित में से किस एक समिति ने उद्योग में लघु क्षेत्र के लिए वस्तुओं का आरक्षण समाप्त करने की सिफारिश की? निम्नलिखित में किस एक समिति ने उद्योगों में लघु क्षेत्र के लिए वस्तुओं का आरक्षण समाप्त करने की सिफारिश की? तो किसने की? आबिद हुसैन समिति ने। किसने? आबिद हुसैन समिति ने की। कभी यह समिति कब गठित की गई थी? उन्नीस सौ पंचानवे में।
अगला क्वेश्चन, विश्व में दुग्ध उत्पादन में भारत का कौन सा स्थान है? राजस्थान का दूसरा है भारत में, तो विश्व में भारत का कौन सा है? विश्व में भारत का कौन सा स्थान है? पहला स्थान है। कौन सा है? पहला स्थान है। अगला क्वेश्चन, निम्नलिखित में से किस देश के साथ भारत सर्वाधिक आयात करता है? तो भारत सर्वाधिक आयात किसके साथ करता है? कल भी मैंने ये क्वेश्चन करवाया था कि आपको आयात, निर्यात नहीं, आयात के शीर्ष दस देशों में चीन संयुक्त, चीन है सबसे ज़्यादा, चीन है, चीन के साथ करता है, चीन के साथ आयात करता है सर्वाधिक। फिर करता है संयुक्त अरब अमीरात के साथ, यूएई के साथ, फिर अमेरिका के साथ। तो ये ठीक है ना, आप लोगों को याद रखना है, ठीक है। चलो अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से लोकसभा से नियुक्त होने वाले प्रधानमंत्री कौन हैं? निम्नलिखित में से लोकसभा से नियुक्त होने वाले प्रधानमंत्री है P V Narasimha Rao, P V Narasimha Rao. तो ये आप याद रखिएगा, ठीक है। लोकसभा से नियुक्त होने वाले प्रधानमंत्री थे पी वी नरसिम्हा राव, ठीक है। राज्यसभा से नियुक्त होने वाले प्रधानमंत्री कौन थे? तो राज्यसभा से होने वाले थे Indira Gandhi, H D Deve Gowda, Indra Kumar Gujral, doctor Manmohan Singh, जबकि पीवी नरसिम्हा राव लोकसभा से नियुक्त होकर प्रधानमंत्री बने। अगला क्वेश्चन, स्वतंत्र भारत में अब तक कितनी बार संसद की संयुक्त बैठक हो चुकी है? स्वतंत्र भारत में अब तक कितनी बार संसद की संयुक्त बैठक हो चुकी है? तो कितनी बार? तीन बार जो है संयुक्त बैठक हो चुकी है अब तक केवल। निम्नलिखित में से कौन सा युग्म सुमेलित है? कौन सा युग्म है जो सुमेलित है? तो ब्लैक फॉरेस्ट कहाँ है? जर्मनी। ब्लैक फॉरेस्ट जो ब्रंस है, ब्रंस एक ब्रंस पर्वत है जो जर्मनी में। ब्लैक फॉरेस्ट एक ब्रंस पर्वत है जो कहाँ है? जर्मनी में है। तो ये आप याद रखिएगा ये क्वेश्चन, ठीक है। तो ऐसे क्वेश्चन आपसे पूछे जाएंगे। अगला क्वेश्चन है आप लोगों के लिए, वीडियो को शेयर कर दो फटाफट से, जितने भी मेरे साथी देख रहे हैं इस वीडियो को फटाफट से शेयर कर दो, सभी ग्रुपों में व्हाट्सएप स्टेटस लगा लो और फेसबुक में शेयर कर दो। ग्रेट लेक्स की झीलों, ग्रेट लेक्स की झीलों में क्षेत्रफल के अनुसार अवरोही क्रम, ग्रेट लेक्स की झीलों में क्षेत्रफल के अनुसार अवरोही क्रम निम्नलिखित में से कौन सा है? तो अवरोही क्रम, अवरोही घटता हुआ बताइए तो क्या होगा? Superior, Huron, Michigan, Erie Ontario, ठीक है। Superior, Huron, Michigan, Erie Ontario, तो ये आपको याद रखना है, ये हो जाएगा, ठीक है। अगला क्वेश्चन है आप लोगों के लिए, सलीम अली वन्य जीव अभ्यारण्य कौन से राज्यों में है? सलीम अली, सलीम अली वन्य जीव अभ्यारण्य गोवा तथा केरल में। कहाँ है? गोवा तथा केरल में है। गोवा तथा केरल में है। क्या हो जाएगा? गोवा तथा केरल में सलीम अली वन्य जीव अभ्यारण्य कौन से जिलों में है? तो कहाँ है? गोवा तथा केरल में है। गोवा तथा केरल में है सलीम अली वन्य जीव अभ्यारण्य, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन है आप लोगों के लिए, ठीक है, सलीम अली राष्ट्रीय उद्यान जम्मू व कश्मीर में भी है। ठीक है, पर यहाँ पर गोवा और केरल में है। ठीक है, राष्ट्र सलीम अली वन्य जीव अभ्यारण्य, तो वन्य जीव की पूछा है हमसे तो, तो वन्य जीव तो है कहाँ? गोवा तथा केरल में। जबकि जबकि सलीम अली राष्ट्रीय उद्यान, सलीम अली राष्ट्रीय उद्यान जम्मू और कश्मीर में है, तो दोनों में अंतर है ना। और सलीम अली को क्या कहा जाता है दोस्तों? विज्ञान, इसे जो है बर्डमैन ऑफ इंडिया कहा जाता है। क्या कहा जाता है? बर्डमैन ऑफ इंडिया कहा जाता है। उनकी प्रसिद्ध पुस्तक कौन सी है? The book of Indian birds. तो इनकी प्रथम प्रसिद्ध पुस्तक जो कौन सी है पूछा जा सकता है कभी, the book of Indian birds. ठीक है, अगला क्वेश्चन, दलदली अथवा जवार बाटा क्षेत्रों में पाए जाने वाले वन को क्या कहते हैं? दलदली अथवा जवार बाटा क्षेत्रों में जो वन पाए जाते हैं उसे कहते हैं मैंग्रोव वन। क्या कहेंगे? मैंग्रोव वन कहेंगे। अगला क्वेश्चन, विश्वविख्यात रेला गेरा का संबंध किस खेल से? विश्वविख्यात रोला गेरा, विश्वविख्यात रोला गेरा का संबंध किससे है? तो रोला गेरा का संबंध है मुक्केबाजी से। किससे है? रोला गेरा का संबंध मुक्केबाजी से। अगला क्वेश्चन, टॉलस्टॉय, टॉलस्टॉय की किस प्रसिद्ध पुस्तक ने गांधी जी को सर्वाधिक प्रभावित किया? टॉलस्टॉय की किस पुस्तक ने, प्रसिद्ध पुस्तक ने गांधी जी को सर्वाधिक जो है प्रभावित किया? इसका जवाब हो जाएगा वार एंड पीस। क्या होगा? वार एंड पीस इसका सही जवाब होगा। शिक्षा मनोविज्ञान, शिक्षा मनोविज्ञान का केंद्र बिंदु होता है। शिक्षा मनोविज्ञान का केंद्र बिंदु क्या होता है? तो शिक्षा मनोविज्ञान का केंद्र बालक होता है। कौन होता है? छोटा बच्चा होता है, बालक होता है। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा कथन शिक्षा मनोविज्ञान की प्रकृति से संबंधित नहीं है? निम्नलिखित में से कौन सा कथन शिक्षा मनोविज्ञान की प्रकृति से संबंधित नहीं है? तो सत्यासी का सही जवाब हो जाएगा, ये एक मानकीय विज्ञान है। ये क्या है? एक मानकीय विज्ञान है। अगला क्वेश्चन, जिन प्रक्रियाओं को सीखने के उपरांत, जिन प्रक्रियाओं को सीखने के उपरांत संतुष्टि प्राप्त होती है उन्हें सीख लिया जाता है कहलाता है। क्या कहलाता है? प्रभाव का नियम। क्या कहलाता है? प्रभाव का नियम। जर्मन भाषा के गेस्टोल्ट, बताइए जर्मन भाषा के गेस्टोल्ट शब्द का अभिप्राय है। तो जर्मन भाषा के जो गेस्टोल्ट शब्द है इसका अभिप्राय, इसका मतलब क्या है? पूर्णाकार। क्या होगा इसका अर्थ? पूर्णाकार। अगला क्वेश्चन है, अंकों, संख्या, सूत्रों आदि गणितीय संख्याओं के प्रयोग की अधिगम अयोग्यता, अयोग्यता को कहा जाता है। क्या कहा जाता है मित्रों इसे? इसे कहा जाता है डिस्केलकुलिया, डिस्केलकुलिया, डिस्केलकुलिया कहा जाता है। अगला क्वेश्चन है, शैशवावस्था की प्रमुख विशेषता नहीं है। शैशवावस्था की जो है प्रमुख विशेषता नहीं है।
तो क्या नहीं है? तार्किक चिंतन प्रक्रिया इसकी प्रमुख विशेषता नहीं है। अगला क्वेश्चन है आप लोगों के लिए यहाँ पर, कोहलबर्ग कोहलबर्ग के अनुसार नैतिक विकास की एक ऐसी अवस्था जिसमें कोई व्यक्ति अपनी नैतिकता को वर्तमान में प्रचलित सामाजिक मानदंडों अथवा नियमों के अनुरूप आंकता है जो को जाना जाता है। तो बानवे का सही जवाब होगा नैतिकता का परंपरागत स्तर, नैतिकता का परंपरागत स्तर। निम्नलिखित में से किस विकल्प में अब्राहम मैस्लो द्वारा किया गया प्रेरकों का वर्गीकरण है? निम्नलिखित में से किस विकल्प में अब्राहम मैस्लो द्वारा किया गया प्रेरकों का वर्गीकरण है? तो क्या वर्गीकरण है? जन्मजात व अर्जित प्रेरक, जन्मजात व अर्जित प्रेरक। शेल्डन के व्यक्तित्व वर्गीकरण का एक प्रकार नहीं है। शेल्टर, शेल्डन, सॉरी, शेल्डन के व्यक्तित्व वर्गीकरण का एक प्रकार नहीं है। शेल्डन के व्यक्तित्व वर्गीकरण का एक प्रकार नहीं है। तो एक प्रकार क्या नहीं है? मिश्रित काय। क्या नहीं है? मिश्रित काय। नेक्स्ट क्वेश्चन, एशियाई धब्बा, एशियाई धब्बा परीक्षण आईबीटी, एशियाई धब्बा परीक्षण आईबीटी में कुल कार्ड की संख्या कितनी है? तो कुल कार्ड की संख्या कितनी है? तो दस है। कितनी है? दस है। अगला क्वेश्चन है आप लोगों के लिए, एक छात्र अर्धवार्षिक परीक्षा में प्रथम आने का लक्ष्य बनाता है, किंतु दूसरे छात्रों की प्रतियोगिता प्रतियोगिता के कारण लक्ष्य को प्राप्त करने में असफल रहता है। इससे वह निराश न होकर वार्षिक परीक्षा में पर्याप्त ध्यान देकर अपने लक्ष्य को प्राप्त कर लेता है। यह स्थिति क्या कहलाती है? तो ये स्थिति को क्या कहेंगे हम? ये कहेंगे हम समायोजन। क्या कहेंगे? समायोजन किया उसने, समायोजन कहेंगे। निरंतर अभ्यास। तरल व ठोस बुद्धि सिद्धांत के प्रतिपादक थे। तरल व ठोस बुद्धि सिद्धांत के प्रतिपादक थे। तो क्या कहेंगे उसको? को, किस कौन थे? थर्स्टन व केली। कौन थे? थर्स्टन व केली बुद्धि सिद्धांत के प्रतिपादक। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किस विकल्प में सर्जनात्मक प्रक्रिया के निश्चित पद दिए गए हैं? निम्नलिखित में से किस विकल्प में सर्जनात्मक प्रक्रिया के निश्चित पद दिए गए हैं? तो अंठानवे नंबर के क्वेश्चन का सही जवाब होगा आयोजन, उद्वहन, प्रबोधन, सत्यापन। आयोजन, उद्वहन, प्रबोधन, सत्यापन। ठीक है। अगला क्वेश्चन, प्रतिभाशाली बच्चों के लिए आवश्यक है। प्रतिभाशाली बच्चों के लिए क्या आवश्यक है? उन्हें विशिष्ट योगदान हेतु विशेष अवसर दिए जाएं। उन्हें विशिष्ट योगदान हेतु विशेष अवसर दिए जाएं। नेक्स्ट क्वेश्चन, अभिक्षमता से तात्पर्य है, अभिक्षमता से क्या तात्पर्य? अभिक्षमता से तात्पर्य उपयोग सभी, कार्य कुशलता से, योग्यता से, निपुणता से। अभिक्षमता से तात्पर्य है कार्य कुशलता, योग्यता, निपुणता। दोस्तों हमारा ये वीडियो आप लोगों को कैसा लगा एक बार आप ज़रूर बताइए। ये मॉडल पेपर नंबर सेवन था। अभी तीन मॉडल पेपर और करवाना है मुझे, जो आपको करवा दूंगा। जितने भी साइंस वाले स्टूडेंट देख रहे हैं, आपके आंसर की भी मैं करवाऊंगा, टेंशन मत लो। आपका जो साइंस का मॉडल पेपर है, मतलब साइंस ज्योग्राफी का और मैं होम साइंस का भी जल्दी करवाने की कोशिश कर रहा हूं, पर आप लोगों को बता दूं साइंस का जो मॉडल पेपर है शाम को मिल जाएगा और साथ ही में जो मोस्ट इंपॉर्टेंट एमसीक्यू सीरीज चला रखी है मैंने, वो रात में आपको मिल जाएगी। और आपने कल वाली नहीं देखी और उससे पहले नहीं देखी तो देख लेना, प्लेलिस्ट में लिंक दे रखा है मैंने, प्लेलिस्ट बना रखी है, प्लेलिस्ट का लिंक डिस्क्रिप्शन में भी है और फर्स्ट कमेंट बॉक्स में भी है, ठीक है। फर्स्ट कमेंट आप देखोगे ना खोल के तो वहाँ पर आपको प्लेलिस्ट का लिंक मिल जाएगा। तो दोस्तों ये आपकी तैयारी को बहुत अच्छी साबित कर सकती है यदि आपने हमारी प्लेलिस्ट की सारी वीडियो देख डाली तो आपका दोस्तों, दोस्तों रामबाण साबित हो जाएगी ये सारी वीडियो। इसलिए आप लोगों से मेरा निवेदन है, यदि आप मुझे अप, अपना ए, कुछ भी मानो, छोटा भाई, बड़ा भाई, गुरु, जो भी आपका मन है मान लीजिए, आपका दोस्त, ठीक है, पर जो मैं बोल रहा हूँ वह सच्चाई के साथ बोल रहा हूँ कि आपने यदि मेरी वीडियो देख ली तो आपकी काया पलट हो सकती है, ठीक है। धन्यवाद मित्रों, मेरे ऊपर आप विश्वास करेंगे और मुझे पता है आप मेरी पूरी वीडियो देख के जाएंगे और आप लोगों का सिलेक्शन भी होगा। जो मैं पढ़ा रहा हूँ उतनी की गारंटी दे रहा हूँ, ठीक है। धन्यवाद मित्रों, मैं मिलता हूँ आपसे नई वीडियो के साथ, तब तक शुक्रिया।